किसान राज्य की अर्फिवस्था की रीड है हमारे किसानों की कड़ी मेहनत और प्रिश्रम के कारण अरियाना रास्तिय खाद्य शुरक्षा सुनेशित करने में प्रमुक्त योगदान करता है मैं 30 सितंबर 2023 तक लिए गए फसली रण पर 31 मई 2024 तक मूल धन का भुखतान करने पर ब्याज पर जुर्माने की माफी की गोशना करता हूँ जो डिफाल्टर हैं उनकी संख्या भी इस समय 5,47,900 किसान हैं जिनका मूल धन तो 2140 क्रोड रुपया है लेकिन उनके पर ब्याज और पेनल्टी इस समय बकाया 1749 क्रोड रुपया हो गई है इनको 1749 क्रोड रुप किसान का बेटा हूँ आज बली छोटी किसानी मेरी होगी मैं किसान हूँ मैं किसान के दर्द को समझता हूँ हम ये योजना पिछले 9 वर्ष में एक बार पहली भी लेकि आ हैं आज दुबारा से लेकर के आ रहे हैं कि ऐसे जो डिफाल्टर किसान जो समय पर बुगतान नही बता दी पाच लाग 47,900 किसान है और उनका जो कुल मूलधन की राशी 2140 क्रोड रुपया है और उनके उपर ब्याज और जवबाना 1749 क्रोड रुपया है आज उनको दुबारा से रिण लेने में कठना ही आ रही है अब हम स्कीम ला रहे हैं कि अगर ये 30 स्टमबर 2023 तक का य अपने ब्याज और जो उनकी पेनल्टी उसको माफ करा देंगे उसके बादी दुबारा रिण लेने के यूके हो जाएंगे अगली फसल के किसान राज्य की अर्फिवस्था की रीड है हमारे किसानों की कड़ी मेहनत और प्रिश्रम के कारण अरियाना रास्तिय खाद्य प्रिश्रमाने की माफी की गोशना करता हूँ जो डिवाल्टर हैं उनकी संख्या भी इस समय पांच लाख सैंतालीज जान नौसो किसान हैं जिनका मूल धन तो 2140 क्रोड रुपया है लेकिन उनके पर व्याज और पेनल्टी समय बकाया 1749 क्रोड रुपया हो गई है इनको 1749 क्रोड पे की छूट की गोशना करता हूँ ने विफ्यान है किसान का बेटा हूँ आज बली छोटी किसानी मेरी होगी तो किसान के दर्द को समझता हूँ अब ये योजना पिछले नौवरश में एक पहली भी लेकि आ हैं आज दोबारा से लेकर करके आ रहे हैं कि ऐसे जो किसान जो समय पर बुगतान नहीं कर सके किनी कारणों से भी नहीं कर सके होंगे उनका साल के बाद अगर समय पर फसली बुगतान नहीं हुआ होता है यानि ब्याज भी लगता जुरुबाना भी लगता है वो जुरुबाना और रिन जो है उसके किसानों के संख्या मैंने बता पाँच लाग 47,900 किसान है और उनका जो कुल मूलधन की राशी 2140 क्रोड रुपया है और उनके उपर ब्याज और जिवाना 1749 क्रोड रुपया है आज उनको दुबारा से रिण लेने में कठना ही आ रही है अब हम स्कीम ला रहे हैं कि अगर ये 30 स्टमबर 2023 तक का यानि फसली रिण जो पिछला लिया गया था उस रिण को यदि अगली फसल के समय 31 मई 2024 तक ये जमा करा करके अपने ब्याज और जो उनकी पेनल्टी उसको माफ करा देंगे उसके बादी दुबारा रिण लेने के यूके हो जाएंगे अगली फसल के लिए